हलो काईज विल्कम बैक टो एडूप चालम आपलेका दोस्तों चैनल का वस्त फ्रांत हो दोस्तों फाइनली टेक्टू इंटरक्टिव का इवेंट हो चुका है और अब आपको पता चलेगा कि जीटी ए ट्रालोजी हमाल का क्या हुआ है रिलीस कब हो सकता है और साथी साथ इ अगर आप लोग पहली बार आयो तो अब भी के भी सब्स्राइब करके ब्लेट में दुरूर से प्रेस कर दीजिए क्योंकि इस चैनल के पदोस्तों आपके लिए मैं सारे के सारे एंडॉट और पीसी गेमिंगे विडियो इद्दम चले लेकर के आज आता हूं दोस्तों 並eg brings लोग स्क्रेंशोट देख सकते हो अब देखो यह इवेंट के अंदर जो कुछ भी चीज़े हुई वही सारे चीज़े यह स्क्रेंशोट के अंदर लिकी वह अब लोग विडियो को पॉस करके पढ़ं सकते हो मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरी के पूरी जोस्त बता दूँ यहाँ पर कि इस event के अंदर GTA ट्रायो चुमाल को लेकरके इसके जो CEO है स्ट्रॉस जेलनिक टिक टू के उन्होंने बोला है कि यह game listed हो चुका है development के अंदर चल रहा है game release जल्दी होने वाला है लेकिन एक बात मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कि इसकी जो release date है वो आज भी इन्होंने confirm नहीं करी है ठीक है बस इतना ही हुआ यह event के अंदर इस game को लेकर के बाकी कुछ भी हुआ वा नहीं है तो जैसा मैंने आप लोगो पहले बोला था कि कोई chances नहीं है बिल्कुल भी आप लोग जो है वो उम्मीद नहीं रखोगे तो बहतर होगा वही आपको जो है वो आज देखने के लिए इस event के अंदर मिला हुआ कुछ भी यहाँ पर हुआ नहीं है सेविनों ने बोल दिया development चल रहा है गेम बोल जल आने वाला है और वो ही पुरानी बात इनों ने फिर से इस event के अंदर जो है वो दोर आ दिये बाखी कुछ भी उसके अंदर नहीं हुआ है तो अब ऐसे में लास्ट सवाल निकल करके आता है कि बाई कब होगा release तो दोस्तो release date सेम है 2024 से लेकर के 2026 के बीच में अब देखो मेरे से कई लोग पुछते है कि बाई तुमको क्या लगता है कि कौन से साल में कौन से मैंने में ये रॉक्षर गेम से इसको finally release कर सकता है तो दोस्तो देखो मेरे को ऐसे लगता है इस कांसर ये होगा कि GTA 6 जो गेम है ना उससे पहले ये गेम आपको देखने के लिए मिल जाएगा मेरे को ऐसा लगता है जो सवाल आप तो कुछते होने है मेरे से उसका अंसर यह है कि मेरे को यही लगता है कि GTA 6 तो बाद में आएगा GTA Trilogy Mobile पहले रिलिस कर सकता है Rockstar Gamers तो देखो आपको पता है कि GTA 6 कब आने वाला 24 के end में या तो फिर 2025 में आपको देखने के लिए मिलेगा तो हो सकता है कि First half 2024 या फिर Mid में आपको देखने के लिए मिल सके GTA Trilogy Mobile क्योंकि बहुत जादा डिले करके कोई मतलब नहीं है इस गेम को CDC बात है अल्रेड़ी इन्होंने दो साल इसको डिले कर दिया है अब जितना जादा डिले करेंगे उतना ही जादा इनको गालिया मिलेंगी तो इस वज़ए से देखो इतना जादा जो हो कोई भी डेवलपर आपको तरसाएगा नहीं और बिल्कुल भी यहाँ पर जो डेवलपमेंट है डिले हो गया और गेम कैंसल भी किये गए तो इसी वज़ जैसे यहाँ पर जीटे ट्रालोजी का भी सेम सिनेरियो आपको देखने के लिए मिला हुआ तो उसमें ज्यादा डिले मेंट आप लोग सोचो मत कि 25 जब्स तक की जाएगा तो वीडियो अगर आपको चला गदर उसे लाइक कर दो शेर कर दो कमेंट कर दो चैनल पर नहीं जो सब्सक्राइब करके बिल्मों कर दो सब्सक्राइब कर देखने लेका समय में ताफ लोग नेक्स दो में तिलेन बाय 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 तेको बाय फ्रेंट्स